अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम बच्चों का दूसरा राइट पढ़ेंगे, राइट टू रीड का। वो है access text both in print and digital form. हमें ये समझना है कि हमें इन दोनों फॉर्म में बच्चों को कहानी की किताबें क्यों देनी है और एज अ टीचर हम उन्हें कैसे हेल्प आउट कर सकते हैं इस हक तक पहुंचने के लिए। So let's begin with it कि ये है क्या। हमें सबसे पहले जो चीज़ समझनी है वो ये समझनी है कि हमारे पास जब कहानियाँ अवेलेबल होती हैं जो हम बच्चों को दे सकते हैं, वो किस फॉर्मेट के अंदर अवेलेबल हो सकती हैं। वो टेक्स्ट जो है प्रिंट भी हो सकता है, वो डिजिटल भी हो सकता है, वो कहानियाँ पिक्चर बुक भी हो सकती हैं, वो कहानियाँ चैप्टर बुक्स भी हो सकती हैं, वो नॉवेल्स भी हो सकते हैं, वो ऐसी भी हो सकती हैं जिसके अंदर कोई इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो, वो पोइट्री की कहानियाँ भी हो सकती हैं और वो कोई आर्टिकल्स भी हो सकते हैं जो हम बच्चों को दे सकते हैं। अब हर फॉर्मेट के, चाहे वो प्रिंट है या वो डिजिटल है, उसके कुछ फ़वाइद हैं, उसकी कुछ अहमियत है। सबसे पहले हम आ जाते हैं अपनी प्रिंट रिसोर्सेज के ऊपर, जिसके अंदर हमारे पास बहुत इंटरेस्टिंग किस्म की बहुत छोटे बच्चों की बुक्स बन सकती हैं और अवेलेबल हैं, जिसको हम कहते हैं आ, वो किताबें जो कि बोर्ड बुक्स होती हैं, जो छोटे बच्चे इवन के अपने बाथ टब में लेके बैठ सकते हैं, वो जल्दी नहीं फटती और बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की बुक्स होती हैं जिन्हें हम पॉपअप बुक्स कहते हैं, जिसे बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं। सो, इस किस्म के डिस्टिंक्टिव फीचर्स हमें प्रिंट में अवेलेबल हैं। डिजिटल फॉर्मेट में आपको और बहुत इंटरेस्टिंग किस्म के फीचर्स अवेलेबल हैं जिससे बच्चे रीडिंग की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और किताब को खोल के इंजॉय करते हैं। जैसे कि आप बच्चे किसी वर्ड को छू सकते हैं और उसकी डेफिनेशन या उसका मीनिंग देख सकते हैं, जैसे कि वो मल्टीपल टेक्स्ट को पढ़ सकते हैं, जैसे कि आप उसके अंदर एनिमेशंस डाल सकते हैं और कुछ अल्टरनेटिव किस्म की फ़ीचर्स डाल सकते हैं, जैसे कि आप टेक्स्ट के साथ स्पीच का एलिमेंट डाल सकते हैं कि बच्चे उसमें वॉइस में वो स्टोरी सुन सकते हैं। तो ये वो फीचर्स हैं जो हमें प्रिंट में मिलते हैं पर टेक्स्ट में नहीं मिलते। दोनों का कुछ फ़ायदा है और कुछ नुकसान है, इसलिए हमें ये दोनों फीचर्स चाहिए क्लासरूम में भी, लाइब्रेरीज़ में भी, अगर हो सके तो घरों में भी। जैसे कि हमारे पास डिजिटल रिसोर्सेज हैं और डिजिटल रिसोर्सेज का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि आप सिंपली कॉपी करके या स्कैन करके पूरी किताब जो प्रिंट फॉर्म में है डिजिटल फॉर्म में ला सकते हैं और उसके अंदर एडिशनल टेक्स्ट भी डाल सकते हैं, हम इमेजेस भी डाल सकते हैं, एनिमेशन और साउंड भी डाल सकते हैं। आ, जो हमारे पास बाइंडिंग फॉर्म में, प्रिंट फॉर्म में किताबें होती हैं, उसके ऊपर सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि उनका क्वालिटी ऑफ पेपर कैसा है, बाइंडिंग क्वालिटी कैसी है, आ, जो कि हमें डिजिटल फॉर्मेट में इसकी ज़रूरत नहीं रहती। सेकंड इंपॉर्टेंट फीचर है कि हम ये देखते हैं कि हम जब डिजिटल फॉर्मेट में चीज़ें प्रोवाइड कर रहे होते हैं तो हम किस डिवाइस के थ्रू प्रोवाइड करें। हमारे पास मल्टीपल डिवाइसेस हैं, मोबाइल फ़ोन्स भी अवेलेबल हैं, हमारे पास आईपैड्स भी हैं, कंप्यूटर्स भी हैं और टैबलेट्स भी हैं। So we need to look at up कि जो आपका फॉर्मेट है वो किसके साथ कंपेटेबल है। हमारे पास जो किताबें होती हैं प्रिंट फॉर्म के अंदर, बुनियादी तौर पे वो बेहतर लिटरेसी डेवलपमेंट करती हैं बच्चों के अंदर, जो किताबें सॉलिड प्रिंट फॉर्म में होती हैं बनिस्बत उन किताबों के जो डिजिटल फॉर्म में होती हैं।
और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो हमें समझनी है, साउथ एशिया वो इलाका है इस दुनिया का जहाँ पे हमारे पास प्रिंट फॉर्म में बच्चों के लिए बहुत कम किताबें अवेलेबल हैं। तो साउथ एशिया में ही पाकिस्तान आता है। We need to understand this fact. Number two, हमारे पास जो डिजिटल रिसोर्सेज हैं उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फीचर ये होते हैं कि हम डिजिटल फीचर डाल सकते हैं वो उस लर्नर के लिए जो अभी अभी रीडिंग करना सीख रहा है। आ, जब हमारे पास प्रिंट में किताबें होती हैं उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो ये आती है कि बच्चे आसानी से किताब पकड़ सकते हैं, उसे देर तक देख सकते हैं, उसमें उन्हें इलेक्ट्रिसिटी की कोई ज़रूरत नहीं होती। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ वो एडल्ट के साथ बातचीत करते हैं और जो भी एडल्ट है, चाहे उनका बड़ा भाई है, टीचर है, पेरेंट है, दोस्त है, कज़न है, उसके साथ उसकी दोस्ती और इंटरेक्शन बढ़ सकता है। आ, हमारे पास जो डिजिटल फॉर्मेट में किताबें होती हैं वो डिपेंड करता है कि बच्चे के अपने अंदर कितनी स्किल्स हैं और वो हाईली डिपेंडेंट होता है एडल्ट के ऊपर कि वो इस स्किल्स सिखाए कि how to use a digital book, और ताकि बच्चा चाहे वो इंडिविजुअली पढ़े, चाहे कोलेबोरेशन से पढ़े, चाहे वो पार्टनर के साथ पढ़े, बट उस बच्चे को ज़रूरत है somebody let him know कि how to use a digital content. Libraries में ये दोनों चीज़ें मौजूद होनी चाहिए ताकि और एडल्ट की फैसिलिटीज़ भी मौजूद होनी चाहिए ताकि बच्चे दोनों क्वालिटी ऑफ लिटरेचर को इंजॉय कर सकें और मुख्तलिफ़ किस्म के फ़ीचर से उनका जो इंटरेस्ट और मोटिवेशन है वो रिटेन रह सके। अब हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखनी है एज अ टीचर आप क्या कर सकते हैं। एज अ टीचर एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि टीचर्स जो हैं दे आर स्ट्रगलिंग बिटवीन कि क्या हम प्रिंट मटेरियल कौन सा दें और डिजिटल फॉर्मेट में बच्चों को किस किस्म की स्टोरीज़ दें और उनके पास किस किस्म की फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं। It is actually a very important question that we need to see. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो टीचर कर सकते हैं वो ये कर सकते हैं कि जो प्रिंट मटेरियल है और जो हमारे पास डिजिटल मटेरियल मौजूद है वो बच्चों को इस तरीके से इंटरेक्शन उससे कराएं, जैसे गेम्स हैं, जैसे एक्टिविटीज़ हैं, ताकि बच्चे उस तरफ मोटिवेट हों और दोनों मटेरियल को इस्तेमाल करने के लिए उनके अंदर मोटिवेशन मौजूद रहे। क्लासरूम में, लाइब्रेरीज़ में, घरों में आ, हम adults interaction with the children की ट्रेनिंग दे सकते हैं। पेरेंट टीचर मीटिंग में उनको फैसिलिटेट कर सकते हैं कि वो अपने बच्चों के साथ कैसे इस मटेरियल के साथ इंटरेक्ट करें। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत सी ऐसी टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ हैं जिसके थ्रू बच्चों में रीडिंग स्किल्स डेवलप हो सकती हैं। उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रीडिंग अलाउड। आप ज़ोर से पढ़ें, इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ें, एक्सप्रेशन के साथ पढ़ें, reading alone with them and listening to them. आप जब वो बच्चे रीडिंग कर रहे हों आप उनके साथ पढ़ें और आप उन्हें गौर से सुनें कि वो क्या पढ़ रहे हैं और अपना भी इंटरेस्ट उसमें शो करें। Thank you so much.